नमस्कार आज का सवाल देख रहे हैं आप मैं हूँ प्रिया आपके साथ और आज का सवाल में आज हम बात करेंगे बेहत महत्वपूर मिश्य को लेकर दरसल आपको बता दे कि लगातार अनुछे 370 जो भारत का आंतरिक मामला है जब से अनुछे 370 हटाने का फैसला किया गया इसके साथ साथ सर्फ पाकिस्तान ही नहीं बलकि कहीं अलगावादी नेता और साथ ही कहीं विपक्ष्टी पार्टियां बें इस सरे की कोशिश कर रही थी हाल ही मैं हमने देखा था कि कॉंगर्स के दिकश नेता पीछ दम्रम ने भी इस बात का जिर किया था कि इसलिए कश्मीर मुस्लिम बहुल शेत्र है ऐसे में अगर हम आज की बात करें क्योंकि आज जम्यत उलेमा हिंद जो एक ऐसा संगठन है जो मुस्लिम हितों की बात करता है अपसे नहीं बलकि आजादी से पहले से 1919 में इस पूरे संगठन का गठन हुआ था माना जाता है कि इसलामी विद्वानों का ये संगठन जो आज ही कहता हुआ नजर आया है क्योंकि अनुछे 370 के बाद पहली बार ऐसा हुआ है जब जम्यत उलेमा हिंद ने एक महत्वपूर बयान दिया उसमें उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि अनुछे 370 हटा कर जो फैसला सरकार ने लिया है वो बेहत महत्वपूर है और बेहत खास है साथी साथ उन्होंने कहा कि अगर जम्मो कश्मीर का कल्यान हो सकता है या जम्मो कश्मीर के विकास के लिए नुछे 370 हटाना कितना जरूरी था पिलाल आपको सुनाते हैं कि आपकुछ